कि हवाएं कहां बाज आती है सरार्तों से जो लड़कें ना रखे सिर्फे हाथ तो डुपट्टा उड़ जाए कि पडोस में बच्चे खेल रहे थे ये मेरा तेवर है और आप समझें समाज को क्या क्या चलता रहता है कि पडोस में बच्चे खेल रहे थे पर एक घर में फैला सरनाटा था ये उन दिनों की बात थी जो कस्मीर में सही दुआ सोनू का पापा था खबर जो खबर थी वो फोन पर आई थी माने घर में ना बतलाई थी स्कूल से आया सोनू पुछे मा से बार बार होली पर कब आएंगे पापा इस बार होली पर कब आएंगे पापा इस बार मा क्यों कई दिन हो गए ना तुन्हें अपने बाल सवारे हैं मुझे बाहर खेलने से भी आपके रोकती हो वह वह लाल लाल जो माथे पर लगाती थी वह क्यों नहीं लगाया आने तो पापा को मैं उन्से तकीय से लडूंगा अब तो बतादो मा पुली पर कब आएंगे पाहुल के पापा नहीं साइकल लाई है नहा के पापा उसे रोज स्कूल लेने आते हैं वह छोटा धुरूब कल पापा के साथ फिलम देखने गया मेरे पापा मेरे खिलोने कब लाएंगे मा बोलो ना मा होली पर कब आएंगे पापा इस बार मा कई दिन हो गए रदूने बदली अपनी साड़ी है लगती थी कितनी प्यारी क्या हालत तुन्हें बनाई है अब मैं ना होंबग करूंगा ना तुमसे बतलाओंगा आने तो पापा को सारी बात बतलाओंगा मेरे स्कूल में भी पापा को बुलाया है अब तो बता दो मा कि अग्तिया ऐसे है कि सोनु के ना हुए ते सवाल पूरे सोनु के ना हुए ते सवाल पूरे इतने मैं चोकट पर दस्तक दिये पापा की लास ने माने भी आखोंगा दिये स्थिति गंबीर सोनु अंजानता और बच्पने में करे जा रहा वही सवाल पुली पर कब कभी ताके अंतिम पंक्तियों के साथ आपको जोड़ता हूं कि एक बुढ़िया ने बतला ही सोनु को सारी बात एक बुढ़िया ने बतला ही सोनु को सारी बात सोनु ने केमा की आंकों से असु साब बोला मा मत हो परेसान मा मत हो परेसान मुझे पता चल गए सारी बात अब पापा नहीं आएंगे कभी हमारे पास पापा नहीं आएंगे कभी हमारे धन्यवाद बहुत-बहुत आवाद